नहीं आ रहा भाई, AOT Shippuden नहीं आने वाला। खैर तुम में जितने लोगों ने अभी तक अटैक ऑन टाइटन का फाइनल सीजन नहीं देखा है, I don't know ऐसा कोई होगा जिसने अभी तक नहीं देखा होगा, सबने ऑलमोस्ट देख ही लिया है। मैं ही लेट हूँ, मेरे को आज ही टाइम मिला देखने का, अभी रात में दो बजे मैंने उसको देखा हुआ है। और सच बताओ तो एओटी के खत्म होने के बाद जो उसका लास्ट स्क्रीन है, जिसके बारे में तुमने अभी तक हर जगह इंस्टाग्राम रील्स वगैरह में देख लिया होगा, तो हाँ वो जो लास्ट स्क्रीन है जहाँ पे the end लिखा है instead of to be continued, वो एक्चुअली में फील होता है, वो इधर हिट होता है कि हाँ अब आज के बाद एरन वापस से देखने को नहीं मिलेगा। ये फोटो एक ऐसी फोटो है ना जो मैं सच बता रहा हूँ, आगे चल के किसी भी पॉइंट इन my life दिखा दोगे तो हाँ मेरे को याद आ जाएगा कि हाँ एक टाइम हुआ करता था जब अटैक ऑन टाइटन का हम वेट किया करते थे। सच बताऊं तो एओटी की एंडिंग आते आते इतना ज्यादा टाइम लग गया, इतनी काफी you know काफी डिलेड उसके एपिसोड्स आए हुए हैं, तो धीरे धीरे उसके बारे में चीजें भूल भी जाते हैं हम कि हाँ ठीक है एओटी आ रहा था, फिर भूल गए उसको, फिर वापस से हाइप बना के हाँ वापस आने वाला, तब जाके वापस से you know मन करने लगा देखने का। बट हाँ एक बात थी कि हाँ इसकी एंडिंग मेरे को देखनी थी। और अब anime देखने के बाद मेरे को एक चीज पता चल गया कि ये आखिर इतना कॉन्ट्रोवर्शियल क्यों था जब इसका मांगा एंड हुआ था। किसी को कुछ समझ में आया ही नहीं कि आखिर हो क्या रहा है। सच बता रहा हूँ, मैंने मांगा पढ़ रखी थी और मैं भूल जाता हूँ, मेरी एक अच्छी आदत है कि मैं भूल जाता हूँ तो मैं वापस से anime को एंजॉय कर पाता हूँ। तो जब मैंने anime देखा तो मुझे समझ में नहीं आ रहा आखिर हुआ क्या, एरन चाह क्या रहा था। और इसीलिए इसकी एंडिंग बहुत कॉन्ट्रोवर्शियल थी, क्योंकि जो चीज anime में नहीं समझ में आ रहा वो मांगा में बड़ा समझ में आएगा। लोगों को एक प्रॉपर एंडिंग चाहिए थी जहाँ पे कुछ कंक्लूजन निकल के आया, बट ईसायामा ने एक ऐसी एंडिंग दी जो कि एंडिंग है भी और नहीं भी। देखो एक पॉइंट पे तो ऐसा हो गया था कि लग रहा था कि अटैक ऑन टाइटन के पता नहीं कितने ही पार्ट्स आ जाएंगे, बट फाइनली इसी के साथ ये खत्म हो चुका है और इसी के साथ एरन रेस्ट इन पीस हो चुका है। मरते मरते तो बंदा ये तक बोल के गया कि उसे सब कुछ फ्लैट करना था, शायद भाई को उभरे हुए नहीं पसंद है, कैसे तुम्हें फ्लैट वाली चीजें कैसे पसंद आ रही हैं एरन येगर बाबू। और तुम में से जितने भी लोग यहाँ पर शिप करके बैठे थे कि मिकाशा और एरन की एक दिन शादी हो जाएगी, उनके बच्चे हो जाएंगे और वो एंजॉय कर रहे होंगे, तुम्हारे तो एकदम दिमाग खराब हो गया होगा है ना, जिसकी वजह से ये सब हो भी रहा था मांगा के टाइम में भी। वैसे कहीं पर अगर तुम्हारे दिमाग में ऐसा क्वेश्चन है तो मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ, according to some post which I saw, उसके अकॉर्डिंग ईसायामा ने बोला था कि मिकासा टिल हर डेथ वो एक वर्जिन ही थी, she never married to anyone और उसने कभी भी अपनी लाइफ उस तरह से नहीं एंजॉय की जैसे तुम सोच रहे हो। वो एरन के लिए बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट थी, इतना ज़्यादा कि समझ में आता है कि एरन के लिए लगभग 80% ऑफ पॉपुलेशन को सैक्रिफाइस करने के लिए रेडी हो गई। उसके बाद भी उसको खुद को कन्विंस करना पड़ रहा था कि हाँ इस बंदे का सर काट ही देते हैं, विच प्रूव्स कि मिकासा को एरन का कितना ज़्यादा चाहिए था। सिर्फ एक रात के लिए 80% लोगों को खत्म कर दिया and still you are having thoughts कि उस बंदे को निपटाएं। एंड हाँ ये मिकासा के फेवर में एंड हुआ, मिकासा को एरन का हेड मिल गया, but she can't use that head because she doesn't have it. वो क्या ही करेगी उसका। एंड कंसिडरिंग कि उस सर में कोई जान भी नहीं है तो वो उसको अपने पर्सनल प्रॉफिट के लिए नहीं यूज करता। जोक्स असाइड, ये कुछ चीज थी जो मैंने नोटिस की थी, बट एक्चुअल पॉइंट है कि आखिर एरन ने 80% जनता को खत्म क्यों कर दिया। देखो यार इसके पीछे कुछ रीजंस हैं जो कि मेरे को समझ में आए तो वो मैं तुमसे शेयर कर रहा हूँ कि एरन को पूरा भरोसा था कि मिकासा किसी भी हालत में उसे नहीं खत्म करेगी, और अपनी जान मिकासा के हाथों खत्म करने के लिए एरन को कुछ ऐसा करना ही पड़ता ताकि वो मजबूर हो जाए। अब देखो एरन ने रिवील किया था कि जो पाथ है, यानी कि जो अल्टरनेट डायमेंशन है, वो इसीलिए एग्जिस्ट करता है क्योंकि अपनी जो ओजी यमीर है उसका अपरंपार प्यार था किंग फ्रिट्स के लिए। उसके पास जो पावर्स थी वो उन्हें जाने नहीं दे पा रही थी और बेसिकली तुम इसको इस तरह ले सकते हो कि वो शांत नहीं हो पा रही थी मरने के बाद भी, तो उसे किसी टाइप का इंस्पिरेशन चाहिए था जहां पर कोई अपने प्यार को खत्म कर रहा हो, बिल्कुल ही मतलब नहीं करना चाहता हो फिर भी, ताकि वो भी खुद को you know push कर पाए, which is very weird. But let's just consider कि वो महीनों के गलत टाइम पे शायद मर गई हो, इसीलिए उसका दिमाग ऐसे काम कर रहा हो। और स्टोरी के एंड में यही होता भी है, मिकासा ना चाहते हुए भी एरन को मार देती है, जिसकी वजह से फाइनली यमीर भी अपने पुराने प्यार को भूल जाती है और खत्म कर देती है सब कुछ जो कुछ भी था, जिसकी वजह से पाथ पूरा का पूरा खत्म हो जाता है और टाइटन्स फाइनली खत्म हो जाते हैं इस दुनिया से। अब ये था मोटा मोटा जो मेरे को समझ में आया, मैंने दो बार ये एपिसोड देखा तो मैं तुम्हें ये चीज बता रहा हूँ। हो सकता है मैंने कुछ चीजें मिस कर दी क्योंकि मांगा पड़े हुए I think मेरे को दो या तीन साल अभी हो चुके हैं। देखो यार, ऐसा रेयरली होता that I am waiting for something like कोई वेब सीरीज या कोई भी anime जिसके लिए मैं इतना ज्यादा you know दिल से वेट कर रहा होता हूँ कि वो आए, मुझे उसको देखना है। जैसे अगर तुम लिस्ट भी बना लो तो लेट से लोकी है, then Stranger Things, then One Piece, and I don't think ऐसा कुछ बचा हुआ है जो मैं वेट वेट कर रहा हूँ इनके अलावा। अटैक ऑन टाइटन भी इसी लिस्ट में था कि मुझे उसको देखना था, बट अब उसको देख लिया और अब वो खत्म हो चुका है। और ये बात बहुत ज़्यादा सैड लगता है सोचने में कि अब मैं इसके लिए वेट नहीं कर रहा हूँ, पार्ट ऑफ द लाइफ वो अब फिनिश हो चुका है। और सिर्फ यही सोचना मेरे लिए कि एक एनिमेटेड चीज़ या फिर लेट से एक ब्लैक एंड वाइट मांगा मेरे चार से पाँच साल के लाइफ पे ऐसा इम्पैक्ट डाल सकता है कि मैं इसको अभी इसके ख़त्म होने पे मैं इसको मिस करूंगा, ये एक बहुत ही बड़ी बात है अगर मैं इस पर्सपेक्टिव से बात करूं कि मोस्ट ऑफ द थिंग्स उतना फर्क नहीं डालती है मेरे लाइफ पे। अब मैं ये नहीं बोला कि ये मांगा anime कार्टून वेब सीरीज के अलावा मेरी कोई लाइफ नहीं है, मैं और काम नहीं करता, मैं बहुत बिजी रहता हूँ अपने लाइफ में भी, जिसकी वजह से वीडियोस लेट होते रहते हैं। बट हाँ, एक पार्ट होता है कि हाँ मैं वेट कर रहा था अपने you know busy schedule से टाइम निकाल के जब मेरे को एंजॉय करना होता है तो वो सारी चीज़ों को मैं खोज रहा होता हूँ और अब उनमें से एक चीज़ नहीं रही। मेरे लिए पूरा सिचुएशन ऐसा बन गया जैसे कि सी you again वाला गाना होता है जहाँ पर एक साइड में one piece जा रहा है और एक साइड में एओटी अब खत्म हो चुका है। It is a sad feeling. I hope तुम लोग भी मेरे से रिलेट कर पा रहे होगे। बट हाँ, एक चीज एरन सिखा के गया या फिर मैं बोलूँ ईसायामा बताना चाहते थे हमको कि ओवरऑल इसका मीनिंग क्या है। देखो ये चीज एरन ने भी बोली थी कि it is a never ending cycle. ये जो वॉर है और ये जो सारा हिसाब है ये कभी भी खत्म नहीं होने वाला, ये चलता ही रहेगा, इसे रोका नहीं जा सकता। उनके अकॉर्डिंग ह्यूमंस केपेबल नहीं है कि वो डिस्क्रिमिनेशन को अपनी लाइफ से निकाल सकें और पीसफुली रह सकें। फिर ये डिस्क्रिमिनेशन किसी भी चीज में हो सकता है। one piece के वर्ल्ड में ये एलडी और पैराडाइज के लोगों में था, हमारे यहाँ पर ये रिलीजन और कास्ट और ब्लैक एंड व्हाइट चीजों पे देखने को तुम्हें मिल जाता है। और सिर्फ ब्लैक एंड व्हाइट नहीं, मैं सच बता रहा हूँ, जो अपने एशियन लोग हैं यानी कि चाइना, जापान और ये सारे लोग, इन लोग को भी थोड़ा बहुत डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है वेस्टर्न कंट्रीज में कि ये एशियन है। अपने इंडिया में भी तो हम लोग बोलते रहते हैं ना नेपाली है और ये क्या है, ये भारत का नहीं है, तो इस टाइप का चीज़ ही वो मेंशन कर रहे थे। But Attack on Titan world में ये सारी चीजें एक अलग ही लेवल पर पहुंच जाती हैं। मैं तुम्हें बहुत अच्छा एग्जाम्पल बताता हूँ, ये चीज मैं बताने वाला नहीं था बट हुआ था अभी मेरे साथ गणेश चतुर्थी में जब मैं गया था, मैंने गाड़ी पार्क की थी और वहीं पर एक आदमी शायद ऊपर वाले फ्लोर से नीचे गिर गया था, फिसल गया होगा उसका पाँव या फिर I don't know he was drunk maybe, पर उसे कोई उठा नहीं रहा था। एंबुलेंस आई तो भी जो एंबुलेंस में जो आता है बंदा बैठ के, जो उठाता है स्ट्रेचर पे रखता है, वो बंदा भी नहीं जा रहा था उसको टच करने। फाइनली मैं ही गया, मैंने ग्लव्स पहने और उसको, उस बंदे को उठा के हॉस्पिटल तक मतलब एंबुलेंस में डाला कि ले जा भाई इसकी दवाई कर दे। तो इंसान इस तरह का मतलब जीव है जो अपने टाइप के लोगों की भी हेल्प नहीं कर सकता। ऐसे सिचुएशंस में इतना डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि just because he was you know looking little bit dirty, that is why. And that makes me question कि कल को अगर मेरे भी किसी करीबी के साथ ऐसा कुछ हो जाता है, if they, भगवान करे ऐसा ना हो, बट कुछ अजीब सा एक्सीडेंट हो जाता है, तो क्या लोग सच में हेल्प करेंगे? क्योंकि एक और इंसिडेंट है वो मैं नहीं बताऊंगा, बट बहुत वियर्ड लगता है सोच के, एंड मेरा भरोसा उठ चुका है बेसिकली और भी सोसाइटी से कि they are going to help anybody. और सिर्फ इतना ही नहीं, रिसेंट में मैंने अमेरिका का न्यूज़ देख रहा हूँ कि कोई ज़ॉम्बी करके ड्रग आ गया and they are getting very addicted to that drug. वो फिलाडेल्फिया नाम के शहर में आया है। मैंने इमेजिन भी नहीं किया था कि फिलाडेल्फिया के बारे में कुछ ऐसा सुनूंगा। उसके अलावा इसराइल पैलेस्टीन का तुम देख ही रहे हो, इनके बीच में झगड़ा चल ही रहा है। They could have live peacefully but नहीं, उनको झगड़ा करना ही है। इधर उधर के प्रोपेगेंडा में घुस के दोनों लड़े जा रहे हैं आपस में। कौन सही है कौन गलत है ये मैं नहीं बोलने वाला, वो तुम लोग खुद होशियार हो कि प्रेडिक्ट कर सकते हो मैं किसके साइड से हूँ, बट चल रहा है। और अभी ज्यादा समय हुआ भी नहीं है, एक वॉर ऑलरेडी हो चुकी है या फिर हो रही है कि रशिया यूक्रेन वाली कितने लोग की जान गई थी, पूरा शहर ही तबाह हो चुका था। और ये सिर्फ प्रेजेंट की बात है, पास्ट में यूएस ने ईरान में इन्वेड किया था, उसकी वजह से बहुत सारे सिविलियंस की जान गई थी। काफी सारे तुम सोल्जर्स के वीडियोस वगैरह देखते, देखने को तुम्हें मिल जाएगी कि वो बोल रहे हैं कि ड्यू टू यूएस गवर्नमेंट इतने सारे लोगों की जान गई थी। अब इन सारे एग्जाम्पल से मैं तुम्हें यही बताना चाहता हूँ जो एरन बताना चाह रहा था कि तुम कुछ भी कर लो, चेंज करना बहुत मुश्किल है। It is a never ending cycle. And similarly Eren ने जो कुछ भी किया उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, because they are still getting discriminated and they are still trying to fight. But इस बार थोड़ा सा you know diplomatic वे में दे-, वो लोग इस चीज को आगे एक्सिक्यूट करेंगे, जो कि अभी सारे के सारे जा रहे हैं उधर मार्ले की तरफ। और अगर तुमने इसकी एंडिंग देखी है यानी कि क्रेडिट वाला स्क्रीन देखा है, तो वहां पर भी तुम देखोगे कि सारे के सारे वॉर्स अभी भी देखने को मिल रहे हैं। बहुत सारे वॉर्स होते हैं, फाइटिंग होती है, बॉम्ब्स वगैरह ब्लास्ट किए जाते हैं, एंड बॉम्बिंग्स ऑफ जापान वो तो दिखाना ही होता है इनको हर anime में, तो वो भी चीज़ वहां पे देखने को मिलती है कि बेसिकली ये चीज़ें खत्म नहीं होती। And then end of the anime, जिसके लिए तुम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो कि वो जो एक छोटा लड़का आता है जो कि सेम उसी होल में जा रहा है, ये चीज़ ओरिजिनल मांगा में नहीं थी because I don't remember reading anything like that. ये I think new addition है। और फिर वो बंदा, वो छोटा बच्चा जो है वो उसी होल में चला जाता है, which kind of signifies कि अगेन वही सेम टाइटन की पावर्स उभर सकती हैं या फिर उभर ही जाएंगी, यही मान लेते हैं। And again the cycle will continue, ऐसे ऐसे ही चलता रहेगा। And I guess that is the kind of world that we are living in. यार ये ज्ञान चोदना उतना काम मेरा इतना है नहीं, मेरे को बस इसी बात का दुख है कि अब नहीं देखेंगे अटैक ऑन टाइटन और खत्म हो गया है और जो कुछ भी है। पर इसी चीज से ये भी इमेजिन कर पा रहा हूं मैं कि ठीक है एओटी इतना करीब भी नहीं है जितना one piece है, one piece तो बहुत करीब है। ये रहा इस भैया का फोटो देख लो, बहुत ज़्यादा करीब है और जिस दिन वो ख़त्म होगा उस दिन कैसे मैं रहूँगा, बिकॉज ये पूरा चैनल ही one piece के ऊपर है। काफ़ी बड़ी ज़िंदगी है मेरी one piece के ऊपर। तो it is very scary to think about that. और कंसिडरिंग कि सिर्फ तीन साल रह गए हैं और ओडा सेंसे को ये चीज़ अनाउंस किए हुए छः सात महीने ऑलरेडी हो चुके हैं कि तीन साल में ख़त्म हो जाएगा, तो ढाई साल। I will see you guys in the next one. Until the next video, play on.